आगरा के लच्मी नगर जगदीशपुरा में आज सुबह फैक्टरी में आग लग गई। लग भग एक करोण रुपए का नुकसान हुआ है। से जानकार है जो इस कॉंटेक्स से जुड़े हुए इस कंपनी से जुड़े हुए है। लेकिन तलके सुबह चार बजे यहां एक अचानक आग लग जाती है। आग का कारण अभी कुछ पता नहीं चल पाया किस कारण लगी है। लेकिन उसकी भी जानकार यहां से हम जनता से लेंगे और यहां के मालिक से पूछेंगे। देखिए उस चीज का हम दिखा रहे हैं। आपको देखिए किस तरीके से इस फेक्टरी में आग लगी है। बिल्कुल मलवे में तब्दील हो चुकी है। और यहां कारण चल ला है। जेसी वी द्वार बाहर निकालने का इतना कवाला निकला है। जल के निकला है। कुछ भी नहीं बचा है। इस फ्लेम कंपनी का एक बोर्ड है। छोटा सा यह बचा हुआ है। वह दिखेगा साइड आपको। और इसके अलावबक कुछ भी नहीं बच पाया। यहां पर जनता से हमें पूछेंगे अभी कि ऐसा क्या हुआ। कव हुआ। जनता को साइड ना मालूम हो। जातों सारी न्सीपी बनती। और जैसा बता रहे हैं हमारे परवस वाले की हमारे जो आग लगी है वो बहर थोड़ा सा कूड़ा पराता पहले उसमें लगी है। वह द्रीक के अंदर जो मतलब स्पेस था उसी में है। बाहर की तरह बाहर की तरह बाहर की तरह बाहर की अंदर कुछ नहीं हुआ है। होसकता है किसे को जरा के पैकाव कुछ भी होसकता है। पहुचे तो समय पर तकरिम फैल चुकी थी। सबस्क्राइब कितने का आपका नुक्सान हुआ है तो बहुत बड़ा नुक्सान है इसके लिए नुक्सान तो है लेकिन किसी कोपर कि बिलिब नहीं कर तकते हैं लेकिन आपके लिए बड़ी कट्णाई वाला दिन है सबसे कटनाई तो यही है वैसे और कोई भी आपकी शिकायद रही है इसके लिए किसे की कुछ शिकायद नहीं है हमारी आपका नाम क्या है तो आप यही के रहने वाले हैं जब आग लगी थी आप मोजूग थे यहां चारवे लिए में बाद परोशी में उठाया चारवे लग जाए हम अग को देजिती तो अग लगना भी अपर तो थोड़ी थोड़ी तो दोड़ी नहीं चुरू हुआ था जिके बाद में फेक्ति मालिको फोन किया फोन गिया एक साबारा फोन किया करस्प्शना देदी ती उसके मालिक आए ताला पुला गया यहां कितनी बहंकर पानी डाला पानी जो लगी है अच्छानक से इक्डम लग गया आग किस कारण लगी कुछ पता नहीं कुछ पता लगा है मैं तो मेरा बतीजा लगता है मैं तो राच्पुचंगी रहता हूं तो मुझे सुझना विली के ऐसे बात होगी तो मैं वहां से आया हूं तब मैंने आके बहुत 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 रिस्तिती है बहुत ज्यादा नुकसान है कुछ नहीं बचा इसके अंदर बचाहे उतना मसीने बगाएथी सब अतब होगा या पीछे भी आग लगान वें तख मुड़ी दिक्कत हुई है यानिकि पीछे के पीछे के हां उन्सक्राइए छे लगें और पासिक नोशिन उसक्तिक्राइए प्लास्टिक नकाल में नुक्सान हो गया वह अब तीन तो गारी जल चुकि एक पुलसर गारी चलिए एक एक बैटरी वाली एक जलिए एक स्कूटर एक साय लोडिंग वाला है वो जला एक प्लास्टिक एंदर दे वो सारी चीज है इसके बाद करीब दिए से नो पांच तो प्लोटर जले हैं और दो लेप्टॉप जले हैं तो अब तक निखाला जा रहा है इसमें अब हो ददक रहे हैं तरसल क्या हुआ है जैसे आग लगी है ना तो जो पीन सेटा ना वह दब गया है तो जो फाइर बेड़ वालों ने जो क पानी आग पे नहीं जा पाया है वो सीधा क्या टीनों के ऊपर ऐसे गया है तो यह कवाले को निकाल करके ना अब उसको प्रॉपर और और बुजाई जो अभी ददक रही है ना प्लास्टिक की वैसे तो अभी दोबारा कोसिस कर रहे हैं उसको बुजाने हैं कब सुचना मिली यहां पर आग लगी है वहां से सुचना प्राथ होती ततकाल में दो गाड़ी लेकर के मैं स्वयन एफसो और अपनी टीम के साथ आया मौके पर पहुशने के लिए पता नहीं था तो थाने से संपर करके थाने के लोग भी थे अंदर अलाए यहां गाड़ी घुशने में बड़ी गाड़िया दिकत हो रही थी अंदर आकरके मौके पर आकर के चत्काल हमने तीन डिलिवरी लाइन विछा करके आग को बुझाना प्रारम किया आग बुझाते रही वक्त यह तीन पानी पूरा उपर जा रहा था हाइड्रा मंगा करके उसको टीन को हटवा करके अब आग का तेजी में लगी हुई थी आग कितनी गालियों का प्रियोग हो चुका है इसमें हम चार गाड़ियों का प्रियोग गया काफी रूप लिया हुआ था तो कि वैसे जोलें सील समगरी होती है और तीन बैड जाने की वज़े से पानी सही रंग से अंदर नहीं जा पा रहा था और तीन को हटवाना इस अब देखें प्रिजेंट टाइम में अब यह टाइ लगवग सुबहें चार बजे से जो मैंने सुना है कि लगवग सुबहें चार बजे से आग लगी आग तो हमने कंट्रोल कर लिए थी डिरफ़नों दो गंदे में अब यह सुलगती हुई आपको ही टीन हटा करके बुजाया जा रहा है आप पर न्याम क्या जी है आप इसी अकरवाल जो फ्लेम प्रोडक्शन के नाम से इनकी जो फर्म है और यहां पर शीट और एक्रेलिक और फ्लेस का काम करते थे और पता नहीं कि शोट सर्केट से या कि भी दुरकरना बद यह आग लगती और जितने भी मचीन है थी सामान ता गाड़ी आती सभी इसमें मौके पर आला कि तीन गारियां फायर विकर्ट की पहुंची और इस्तानिय पुलिस भी सभी का सहीओ रहा तो यह आग बजा दी गए लेकिन सभी कुछ बहुत नुक्सान हुआ है लेकिन कोई भी जन्हानी नहीं हुई है आपकी मौके पर पहुंच के मौझूद की जन्ता को बहुत कुछी रगा है जिए क्या सुनने में आता है जिए पार्साजी हमारे सेटे के बहुत अच्छे हैं जो देखते हैं आपकी चारिव करते हैं यह भी उचीत है नहीं देखिए हम लोगों का फर्ज बनता है कि ऐसी मौकर में पहुंचा जाए किसी के सुख में या दुख में वही कारे हम लोग का